जो है वो जाना तालो को प्यारा हो गया और बड़ी तकलीब होती है जब ऐसे मौकों पर आता हूं और बाबाब को जुनासा देता हूं अच्छाना साल का था फर्शिर का सुखन था और यह दोर पे और अपना पतंग पापदी हमारी अप्रूबत में थी और एक कानूनी बना था लेकिन आज उनके माबाब का तकाज़ा था कि इस पे सजा उसको सक्से सक्स लिया जाए यह जाएं किसी का बचा चला गया है लेकिन उसमा के जजबिय की गदर करता हूं उसे मुझे का कि मेरा तो बेटा अल्ला के पास चला गया लेकिन मैं चाहती हूँ कि ऐसी कानून साजी हो कि दुबारा किसी मा का बेटा इस तरह से ना जाए तो मैंने उनको भी कहा है और इंशालला हम कोशिश करेंगे कि इस पे कानून साजी भी हो जो कस्बूलवार हैं उनकी निशानदई ही हो और उनको जो है वो करार वाकि सजा भी मिलें इसाद है आपना आपका एक्व होना यकीना रिसुबे की लोगों की लिए पाइदे मस्याइब को मज़ू मैं जिनको इक्साफ निका आप उनकी खर तक पूद गयाते हैं सर इसको कैसे रोपे रही कि लोगी को बच्चे जिपा हो रहे हैं जो कितरी है और मेरे खाल में हर खाने के ऐसे चू को इल्म होता है कि कहा डूर बन रही है कहा बिपर अगर उस एशेचों के खिलाफ का रहा है एफ पायार हो जांभी ये वाक्यों तो सहर के पामला रूप सब्सक्राइब कर लिए का माधरस जिससे चों को मौतल किया जया वो अभी भी वहीं पर मौदूद है ऐसे चों कि अधक तो एक जान की कीमत आप लगा देते हैं लेकर एसपी वहीं पर रहता है आला स्टरान के खिलाब तो कभी आज तक कारवई नहीं है मैं कुछ स्यासी अपना जो है वो तश्यीर के लिए मैं नहीं आता मैं भी इन्सान हूँ किसी का बाप हूँ किसी का बेटा हूँ तो मैं इसलिए आता हूँ कि एक तो अल्ला राजी होता है और फिर उस मा का या उस बाप का जो दर्द मحसूस करकर एक नया ज़जबा एक नया वलवला मेरे अंदर नी पैदा होता है कि मैं इनके दुखों का मुदावा करूँ अल्ला को राजी करूँ और मुजर्मों को कैफरे किरदार तक पहुंचाऊँ तो आप ने सारी बाते ठीक की हैं हम इन्शालला कुसूरवारों के निशानदरी करेंगे उनको कटायरे में भी लाएंगे और सिर्फ मेरा अनक काफी नहीं है ऐसा कानून बने और उस पर अमलदारी हो ताकि दुबारा कोई मुबीन जो है वो किसी मा का लगते जिकर जो है वो इस तरह से अपना जो है न वो ना जाए दुनिया से तो इन्शालला ये मौशरा है जिससरा मैंने पहले कहा कि मुस्रिम लीग मून के दौर में ही पाबंदी लगी थी लेकिन उसके बाद दुबारा इस पे कानून साजी नहीं हुई तो इन्शालला करेंगे और ये भी मैं कहता चलूं कि मैं बतौई वजियाला मेरा फर्स है लेकिन इन्सानियत के रादे भी मेरे फराइश है और मैं आज भी कबीना की पहली मीटिंग मैं है और उसमें भी मैंने हमने आटे को जो 200 अरब की सबसी दी है आम आदमी तक कैसे पहुंचाना है घी और चीनी को कैसे सस्ता करना है पूरे 36 अजला में प्राइस कंट्रोल कमेटियों के जरिए आम आदमी जिस अधिन से गुजरा उसका एसास करके अपना जो है चीजों के ठहराओ लेके आना है तो हम पूरी काविश करेंगे ये दिन रात एक करेंगे लेकिन जादू की छड़ी किसी के पास नहीं है लेकिन मैं सूबह की अवाम से एक वादा दूरूर करता हूं कि हम पूरी कोशिश करेंगे और नियत के साथ काम करेंगे और मुझे उमीद है कि ह यह तो नहीं को दिलासा दे रेकिंगे लेकिन एक मैसिज अच्छा मैसिज है लेकिन अधिनिसेटिव इस्थ यह एक कम्यूनिटी और फूलिस के दर्मयान गया बहुत ज्यादा है ढमी जो है कायट फ्लाइंग के पट्चे हो रहे हैं दोचार तो हम साथत कर देंगे के ढमी प अवाम को मैं बदाना चाहता हूँ उन्हें का हमें बड़ी खुशी है आप आए है लेकिन ये ना हो कि तरफ ये कोई अपना जो है आप दुबारा हमसे पूछे ना आए मैंने परसुष बाप को बुला लिया है तो मैंने आपको इस सरह कहा है हाकिम अल्ला की जाथ है मेरी कोई अवकात नहीं है एक बाप के दिल के जजबात लेके मैं यहासे जा रहा हूँ मैं इसकी पैरवी करूँगा और कोशिश करूँगा कि जल दस जल जो है इस मा के कलेजों को सकून आए इस बाप ने जो बाते की हैं उस पे अमल किया जाए और यह ओते चले जाते हैं हमें जो हमारे दीन में इनसानित का सबक सिकाया है उस पे हमें कार बंद जाना जाए प्रियार यह सियासी बादे है जाना जाना फूल सिर्फ यह सिर्फ बादे है किस बाद से हटकर कि आप शेवाज शरीफ साब के परतंद हैं हम्जा शेवाज एज़ा सी एंव एक साह देर साथ में अपनी क्या लगेसी और रिफार्म का टेटा छोड़ के जाएंगे और क्या रिफार्मस का पंजाम में पुलिस रिफार्मस का पंजाम में आखरी सवाल है आपका, मैं दो महीने से मेरे पास कोई कबीना नहीं थी, आज भी अपना जो है वो दो दिन पहले कवर्णर बना है, सुबह की तारीख में ऐसा कुछ नहीं हुआ, मैंने लोगों कहा तो म मैं लोगों के दुखों का मुदावा करूंगा, आटा हमने सस्ता किया एक सौसाट रुपे, दस किलो का थैला, दो सौ अरब की सब्चली, जी के ओपर हम अपना जो है वो जल्दी अवाम को खुश खबरी देने जा रहे हैं, चूनिया मैं गया, उस माँ को मैंने का, मैंने क साब को कहा है कि अच्छे इमानदार पुलीस वाले लगाएं, वो नहीं तो चार साल पहले रिश्वत दे कर लोगों के तयानाती होती थी, और पुलीस का आवे का आवा बगड़ा था, विरॉक्रसी जो काम नहीं करती थी, तो मैं लोगों को कोई ऐसा दावा नहीं करूंग कि लोगों लोग वावा करें कि मैं किसी अपना जतीम के घर चला गया जहां पर कतल हुआ है, तो क्यामत वाले दिन मेरे अमाल मेरे मूँ पर मारेगा, मैं अल्ला को राजी करने के लिए ये काम कर रहा हूँ, और मैं अल्ला के बात अवाम को जवाब दे हूँ, तो इंशाल आदे ये बता दे हैं साथियों